बच्चों, जब हम सांस लेते हैं, तो हवा में उपस्तित ऑक्सिजन को हम अंदर लेते हैं और कार्बन डियुक्साइट को बहार निकालते हैं। ज़रा हाथ को नाक के पास लाइए और हवा को बहार छोड़िए। कुछ गर्माहट महसुस हुई? इसका अर्थिये हुआ कि जो कार्बन डियुक्साइट बहार निकल रही है, उसका तापमान हमारे वातावरण की कार्बन डियुक्साइट के तापमान से थोड़ा ज़ादा है। और इसमें ऑक्सिजन की मात्रा कम है। तो क्या बच्चों कारबन डॉकसाइड की मात्रा हमारी शेरेर में अधिक और वातावरण में कम है चली जानने का प्रयास करते हैं इस क्रिया कलाब के लिए हमें ताजे बने चूने का पानी चाहिए दो परकनली जिससे मैंने पहले से ना मांकित किया है और और ब परकनली स्टैंड और एक दो छेद वाली रबर की कॉर्क इसमें स्ट्रॉफ हसाया है स्ट्रॉफ की जगे आप खाले रिपिल भी यूज़ कर सकते हैं सबसे पहले हम इन दोनों परकनली में इस चूने के पानी को डालेंगे और स्ट्रॉफ की सहायता से अप अरकनली में हवा भरेंगे और बाप अरकनली में हवा को बाहर खीचेंगे और चूने के पानी में हो रहे परिवर्तन को नोट करेंगे सबसे पहले हम अप अरकनली लेंगे और इसमें चूने का पानी डालेंगे इसी प्रकार से बाप अरकनली में भी चूने का पानी लेंगे अब इस अप अरखनली में कौर को फसाएंगे और जब हम इसमें हवा डालेंगे तो चूने का पानी दूधिया हो जाएगा अब आप देख सकते हैं कि अप अरखनली में जो चूने का पानी है वो दूधिया हो गया अब आप अरखनली से इसकी तूलना कर सकते हैं इसी प्रकार से अब हम जो दूसरी परखनली है उसमें हम हवा को बाहर खीचेंगे अब आप अरखनली में कौर को फसाए है इसमें हम हवा को बाहर खीचेंगे तो बच्चो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि बप अरखनली का भी पानी दूधिया हो गया लेकिन बप अरखनली के पानी को दूधिया होने में जादा समय लगा बलकि अप अरखनली का पानी दूधिया जल्दी हो गया ऐसा क्यूं हुआ क्यूंकि हमारे मुझ के दोरा और इस परखनली में वातावरण से कारवन डॉकसाइट इस टेस्टिप के अंदर गई और इसकी क्रिया चूने के पानी से हुई इसका अर्थ ही यह हुआ कि हमारे शरीर में कारवन डॉकसाइट की मात्रा अधिक है जिसके कारण इस चूने का पानी जल्दी दूदिया हो गया बलकि इसमें कारवन डॉकसाइट की मात्रा कम मिली जिसके कारण इसका पानी जल्दी दूदिया नहीं हुआ